हेलो एवरीवन, परफेक्ट ग्रोथ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं likhitha infrastructure लिमिटेड के बारे में। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, डेली बेसिस पर नए नए वीडियो लेके आते रहते हैं। आज के ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं एक परसेंट से ज्यादा तेजी देखने को मिली है। वहीं मैक्स चार्ट पैटर्न लगाएंगे तो दो सौ अठहत्तर परसेंट के इस कंपनी ने आपको रिटर्न बना के दिए हैं और ये कंपनी अक्टूबर दो हज़ार बीस में आई है, तब से लेके इसने दो सौ अठहत्तर परसेंट के आपको पॉजिटिव रिटर्न बनाकर दे दिए हैं। हम इस वीडियो में क्या क्या कवर करने वाले हैं हम वो पहले देख लेते हैं। वैसे इसके फंडामेंटल देखने वाले हैं, ये कंपनी काम क्या करती है, इस कंपनी का ऑर्डर बुक क्या है, इस कंपनी के टेक्निकल क्या है, कहाँ पे एंट्री लेनी है, कहाँ पे एग्जिट करना है, ये सारी चीजें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। ये कंपनी कौन कौन से सेगमेंट में काम करती है तो आप यहाँ देख सकते हैं, जैसे ये laying gas supply pipelines and irrigation canal, ठीक है, और वहीं building, building bridge over the canal and related maintenance work, यानी ये कुल मिला के तीन सेगमेंट में कंपनी हमें काम करती हुई देखने को मिलती है। ये जो तीन सेगमेंट देखने को मिल रहा है इसमें आपको यहाँ देख सकते हैं, जैसे क्रॉस कंट्री पाइपलाइन प्रोजेक्ट, यानी पाइपलाइन प्रोजेक्ट का ये पाइपलाइन बिछाने का काम करती है, गैस डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है एंड उसमें जो प्रोजेक्ट वगैरह रहते हैं जो गैस लाइन पाइपलाइन बिछाई जाती है उनके थ्रू, एंड उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं इनका maintenance and operation and maintenance, ये तीन काम करती हुई देखने को मिलती है ये कंपनी। इस कंपनी के प्रेजेंस की बात करें तो आप इंडिया में इस कंपनी की काफी अच्छी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस देखने को मिलती है, जिसमें सत्रह स्टेट और दो यूनियन टेरिटरी आपको इंडिया में इस कंपनी की प्रेजेंस देखने को मिलती है। वहीं हम ग्लोबल प्रेजेंस की बात करें तो यहाँ आप साउथ ईस्ट एशिया में देखेंगे तो इंडिया और टू नेपाल, यहाँ भी इस कंपनी ने काम किया है और अभी भी इस कंपनी का इस, आ, काम चलता हुआ देखने को मिल रहा है। इस कंपनी का ऑर्डर बुक की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हो ग्यारह सौ आठ करोड़ का इस कंपनी का ऑर्डर बुक है इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक का। तो ग्यारह सौ आठ करोड़ का जो ऑर्डर बुक है उसमें डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो फिफ्टी टू परसेंट यहाँ आपको पाइपलाइन एसोसिएट फैसिलिटी से देखने को मिल रहा है और forty three gas distribution including C N G station से देखने को मिलता है। जो है वो operation and maintenance of C N G and P N G service से देखने को मिलता है। कंपनी का इनकम स्टेटमेंट देखें तो मार्केट शेयर की बात करें, कंपनी का मार्केट शेयर हुआ करता था पहले जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंट, जो बढ़कर हो गया जीरो पॉइंट जीरो एट परसेंट। कंपनी की नेट इनकम की बात करें तो कंपनी की नेट इनकम है forty three point one six percent, industry की एवरेज नेट इनकम है minus one point seven seven percent. और वहीं इंडस्ट्री की रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो आप यहाँ इंडस्ट्री की रेवेन्यू ग्रोथ देख सकते हो फाइव पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट यानी छह परसेंट के करीब है और एवरेज देखने को मिल रही है। और इंडस्ट्री की नेट रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो उन्नीस पॉइंट टू सेवन परसेंट की देखने को मिल रही है। यानी कंपनी का इनकम स्टेटमेंट देखिए, रेवेन्यू ग्रोथ बढ़ रही है, नेट इनकम भी बढ़ रही है और साथ ही साथ इस कंपनी का मार्केट शेयर भी बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। इस कंपनी के बेसिक फंडामेंटल देखें तो मार्केट कैपिटलाइजेशन एक हज़ार बाईस करोड़ का है। करंट प्राइस की बात करें टू फिफ्टी नाइन की है। इस, इस कंपनी का हाई है दो सौ चौहत्तर का और लो है एक सौ अठारह का। ये फिफ्टी टू वीक हाई और लो है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो जीरो पॉइंट फोर एट परसेंट का देखने को मिल रहा है। बुक वैल्यू इस कंपनी के पचपन रुपए है और सत्रह का साढ़े सत्रह का इसका स्टॉक पी है। और वहीं कंपनी के डेट की बात करें, कंपनी पे डेट बिल्कुल नहीं है, जीरो डेट है और डेट इक्विटी भी जीरो देखने को मिल रहा है, यानी कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। इस कंपनी को तीन साल नहीं हुए इसलिए पीएजी रेशियो नहीं दे रखा। प्रमोटर की कोई भी होल्डिंग प्लेस नहीं है और प्रमोटर के पास सेवेंटी परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है। अर्निंग पर शेयर देखो तो यहाँ कंपनी चौदह रुपये सत्तर पैसे कमा कर दे रही है। आर ओ सी देखें तो वो आपको थर्टी फाइव पॉइंट एट का है। वहीं आर ओ ई देखें तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सेवन का देखने को मिल रहा है। फेस वैल्यू आपको पाँच रुपये देखने को मिल रही है।
लास्ट थ्री ईयर की सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ दे नहीं रखी है और वहीं करंट रेशियो के हिसाब से कंपनी की स्थिति आज के टाइम में काफी अच्छी देखने को मिल रही है। यानी इस कंपनी के बेसिक की फंडामेंटल देखो तो कंपनी आपको ओवर वैल्यूड तो देखने को नहीं मिल रही है, ऑलमोस्ट सारी चीजें काफी अच्छी देखने को मिल रही है। इस कंपनी के पीएनएल की बात करें 2021 में इस कंपनी की सेल्स हुआ करती थी एक सौ इक्यानवे करोड़, वहीं टीटीएम में 326 करोड़, यानी कंपनी की सेल्स लगातार बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। इस कंपनी के ओपीएम की बात करें तो देखिए कंपनी का ओपीएम भी बढ़ा है, 2021 में 21% हुआ करता था और जो आपको बढ़कर हो गया 24% 2021-22 में। वहीं देखिए कंपनी की अदर इनकम भी देखें तो 4 करोड़ की अदर इनकम भी देखने को मिल रही है और नेट प्रॉफिट भी आपको उसी फेज में बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। और कंपनी के आप ईपीएस की बात करें तो कंपनी का ईपीएस भी हमें बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, यानी इस कंपनी का पीएनएल तो हमें काफी अच्छे देखने को मिल रहा है। इस कंपनी के बैलेंस शीट की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हो कंपनी के पास 199 करोड़ के रिजर्व है, कंपनी पे डेट तो है नहीं और अदर लाइबिलिटी आपको 19 करोड़ की देखने को मिल रही है, फिक्स असेट 17 करोड़ की देखने को मिल रही है और कंपनी का इन्वेस्टमेंट कर रखा है 48 करोड़ का, अदर असेट देखने को मिल रही है 173 करोड़ की। इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो दिसंबर में प्रमोटर की होल्डिंग थी 74.11% जो घटकर रह गई है दिसंबर में 70%। अब यहाँ आप देख सकते हैं एफआईएस ने अपना पैसा जरूर लगाया है। पहला एफआईएस की होल्डिंग थी 0.32% जो बढ़कर हो गई है 0.46%, यानी आप जून क्वार्टर से देखें तो लगातार इनकी होल्डिंग बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। बट आप पब्लिक में एक चीज नोट करेंगे तो आपको यहाँ आशीष कचोलिया सर की भी होल्डिंग देखने को मिल रही है, यानी 2% आशीष कचोलिया होल्ड करते हैं इस कंपनी में, यानी ये एक पॉजिटिव पॉइंट है कि एक बड़ा इन्वेस्टर भी इस कंपनी में इंक्लूडेड है पहले से ही। इनका अपना ओपिनियन होता है, आप इनके हिसाब से ना चले, ये अभी हो सकता है कल के दिन ये एग्जिट भी कर जाए थोड़ा सा बहुत प्रॉफिट लेके। आपको अपने हिसाब से डिसीजन लेने होते हैं, इनके हिसाब से डिसीजन कभी मत लीजिएगा। कंपनी के प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं कॉन्स में सिर्फ एक ही चीज देखने को मिल रही है, प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग कम की है, वो भी 4% जो हमने देख ली। और कंपनी के प्रोज आप देख सकते हो काफी अच्छे देखने को मिले, कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, कंपनी के रिड्यूस डेट कर दिया, गुड क्वार्टर की एक्सपेक्टेशन दे रखी है यहाँ पे। ये कंपनी का day time frame chart pattern है, आप यहाँ देख सकते हो असेंडिंग चार्ट पैटर्न नजर आ रहा है। आप यहाँ देख सकते हो यहाँ एक सपोर्ट बना था, उसके बाद ये एक रेसिस्टेंस क्रिएट किया एंड उसके बाद वापस गिरावट, फिर इस इस तरह से आप यहाँ देख सकते हो इसने एक असेंडिंग ट्रायंगल बनाया है जो कि आपको इसी फेज में देखने को मिल रहा है। अब नेक्स्ट टाइम गिरावट होगी, आपको इस लेवल तक आपको देखने को मिलेगा। अगर यहाँ से ब्रेक डाउन होता है तो आपको ये एक सपोर्ट देखने को मिलेगा दो सौ रुपए का, इससे छोटा एक सपोर्ट और है 219 या 220 रुपए के करीब। अगर यहाँ से वापस ऊपर जाता है और इसको ब्रेक करता है इसके रेसिस्टेंस को, जो कि आप रियल में आप चेक करना चाहें तो ये आपको देखने को मिलेगा दो सौ सत्तर तिहत्तर के करीब, ठीक है। इसको ब्रेक कर देता तो आपको काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। तो यहाँ आप देख सकते हो वो जो सपोर्ट था ना, आ, एक सेकंड, ये जो सपोर्ट आपको देखने को मिला मैं बता देता हूँ आपको, ये दो सौ दो सौ बीस रुपए के करीब एक सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ से ब्रेकडाउन होता है तो दो सौ बीस रुपए पे आपको ये शेयर आता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। अब देख लेते हैं इस शेयर में तेजी है या नहीं, यानी ये थोड़ा ऊपर जाएगा या नहीं। तो देखिए ये R S I, R S I के इंडिकेटर आर एस आई लगा के देखे तो ये हमें 65 के करीब देखने को मिल रहा है, जो कि हमें पता है कि 40 से ऊपर होना चाहिए, जो कि काफ़ी अच्छा मूवमेंट बता रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं M S C D, M S C D भी आपको काफ़ी अच्छी तेजी बता रहा है, बट आपको थोड़े टाइम में गिरावट जरूर देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ से व्हाइट हिस्टोग्राम बनने स्टार्ट हो गए हैं। आपको पता है ये असेंडिंग ट्रायंगल है, तो आपको पता है इस लेवल तक तो ये स्टॉक जरूर आता हुआ देखने को मिलेगा, यानी 235 तक तो आपको करीब आता हुआ देखने को मिल सकता है। 235 हो गया, 240 तक तो आपको 100% आता हुआ ये शेयर देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद ब्रेकडाउन ब्रेक का ब्रेक डाउन और ब्रेक आउट दोनों हो सकते हैं, तो उसका आप ध्यान रख सकते हो। दो सौ उन दो सौ बीस का इसका एक सपोर्ट है, उसको भी आप नोट कर सकते हैं। और एक सपोर्ट है दो सौ रुपये का, ठीक है, दो सपोर्ट देखने को मिल रहा है। यहाँ से ब्रेकडाउन होता है तो उसका कंफर्मेशन के लिए हमें इस चैनल, इस स्टॉक को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। आप वीकली टाइम फ्रेम में भी इसको एक बार देख लेते हैं। वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से आप इसको देखें तो आप देखिए वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से देखिए तो आप यहाँ बिल्कुल आपको क्लियर देखने को मिल रहा है। यहाँ से असेंडिंग जो ट्रायंगल है, ठीक है, यहाँ नीचे आ सकता है। दो सौ बीस रुपये का आपको लेवल देखने को मिल रहा है, ये देख लीजिए, ठीक है, दो सौ बीस, दो सौ पच्चीस, हाँ ये रहा दो सौ बीस रुपये के करीब वीकली टाइम फ्रेम में देखने को मिल रहा है। और इसके बाद ये इसका हाई है, इसको ब्रेक कर देता है तो तेजी, इसको नहीं ब्रेक करता है तो आपको वापस गिरावट देखने को मिल सकती है। और वहीं मूविंग एवरेज भी लगा के देख लीजिए। मूविंग एवरेज देखेंगे तो यहाँ पे आपको सपोर्ट लिया था इस स्टॉक ने, उसके बाद तेजी देखने को मिली है, फिर वहीं सपोर्ट, फिर वापस तेजी। अब हो सकता है वापस यहाँ पे आपको एक सपोर्ट देखने को मिले। अगर सपोर्ट देखने को मिलता है, यानी ये जो आपको बीस दिन का ई एम ए देखने को मिला है, इस पर सपोर्ट लेता है तो स्टॉक ऊपर जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आप चीज़ ध्यान रख सकते हैं। आप इसमें भी आरएसआई और एमएसीडी लगा के देख सकते हैं। ये आपको साठ से ऊपर देखने को मिलना चाहिए डेट वीकली टाइम फ्रेम में साठ से ऊपर है तो ये तिरसठ हमें देखने को मिल रहा है। और एमएससी ये एमएसीडी लगाएं तो एमएसीडी में आप देख सकते हो पॉजिटिव मूवमेंट बता रहा है, पॉजिटिव मूवमेंट यानी यहाँ से आपको तेजी होती हुई देखने को मिलेगी। एक सप्ताह हो सकता है यहाँ पे रिटेस्ट करने के बाद इस चैनल पे, उसके बाद आपको ऊपर तेजी देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो आप इसको आ, मतलब लॉन्ग टाइम पर्पज़ के लिए भी इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म पर्पज़ के लिए आप रख सकते हो इस स्टॉक को, और शॉर्ट टर्म पर्पज़ के लिए भी आप जाना चाहो तो जा सकते हो, ठीक है। वैसे मेरे हिसाब से ये बहुत ही छोटा शेयर है, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो आप सोच समझ के कीजिए, क्योंकि बहुत ही छोटा शेयर है। अगर मान लीजिए आप जैसे कि दस हज़ार रुपये लगाना चाहते हैं तो मेरे ही माने तो आप पाँच हज़ार ही इस लगा कर रखें। उसके बाद जब आप एक टारगेट सेट कर ले, जैसे कि ये जैसे दो सौ चौंसठ या तीन सौ पाँच सौ पर जाए, उसके बाद पाँच हज़ार लगा सकते हैं। ऐसे आप एक टारगेट सेट करके लगा सकते हैं, यानी ये स्टॉक इस लेवल पर पहुँचेगा तो मैं इतना इन्वेस्ट करूँगा और इस लेवल पर पहुंचेगा तो ऐसे इन्वेस्ट करूंगा। जैसे मान लीजिए आपने टारगेट खरीदा इसको जैसे दो सौ, दो सौ यहाँ पे आपने खरीदा और टारगेट रखा पाँच सौ पर पहुंचेगा तो मैं और क्वांटिटी करूंगा, इसके बाद साढ़े सात सौ पर पहुंचा तो और क्वांटिटी करूंगा ऐड, और अगर ये ढाई सौ या हज़ार पर पहुंचा तो और क्वांटिटी ऐड करूंगा। आप इस तरह से चल सकते हैं। अगर वीडियो आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा है ना तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। I hope ये वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.